गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे पाठ आठ, जिसका नाम है सबके नाम सर्वनाम। चलिए पढ़ते हैं। सबसे पहले उदाहरण है, तुम कहाँ रहते हो? मैं आगरा में रहता हूँ। दूसरा उदाहरण है, हम सब बहनें हैं। तुम का प्रयोग सामने वाले के लिए तथा मैं का प्रयोग अपने लिए करते हैं। हम का प्रयोग कई लोग अपने लिए करते हैं। लता, तुम यहाँ बैठो। ठीक है, आप भी बैठिए। आप अपने से बड़ों के लिए प्रयोग किया जाता है। वह कौन है? वह मेरा भाई है। वह अन्य व्यक्ति या दूर की वस्तु के लिए प्रयोग करते हैं। राधा, देखो कितने सुंदर फूल हैं। हाँ, ये बहुत सुंदर हैं। पास की एक से अधिक वस्तुओं के लिए ये का प्रयोग करते हैं। वह कौन है? वह एक घोड़ा है। प्रश्न पूछने के लिए कौन तथा दूर की किसी वस्तु के लिए वह का प्रयोग करते हैं। पूर्व पेज पर दिए गए सभी वाक्यों के रंगीन शब्द जैसे हम, तुम, आप, वह, यह, कौन, वे, इन सभी शब्दों का प्रयोग हम व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम पर करते हैं। अर्थात ये सभी सर्वनाम कहलाते हैं। इस प्रकार से जिन शब्दों को संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किया जाता है, उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम स्त्री, पुरुष दोनों लिंगों में समान रूप से प्रयोग किए जाते हैं। बातचीत करते समय किसी का नाम बार-बार न लेना पड़े, इसलिए सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हैं। दूसरों तथा पास वाले के लिए यह, ये, इसका, इन्हें, इनका आदि का प्रयोग करते हैं। दूसरों तथा दूर वालों के लिए वह, वे, उसे, उसका, उन्हें, उनका आदि का प्रयोग करते हैं। अपने लिए मैं, मेरा, मुझे, मैंने, हम, हमारा, हमें, हमको आदि का प्रयोग करते हैं। सामने वाले के लिए तुम, तुम्हें, तुम्हारा, आप, आपको, आपका आदि का प्रयोग करते हैं।
प्रश्न करने के लिए कौन, किसे, किसको, किन्हें, किनको आदि का प्रयोग करते हैं। संज्ञा शब्दों की तरह सर्वनाम शब्दों के भी एक वचन तथा बहुवचन के रूप होते हैं। आइए पढ़ते हैं। जैसे मैं, इसका बहुवचन होता है हम, मैंने का बहुवचन होता है हमने, मुझे का बहुवचन होता है हमें, तू या तुम का बहुवचन होता है आप और आपने, वह का बहुवचन होता है वे, यह का बहुवचन होता है ये, उसने का बहुवचन होता है उन्होंने तथा किसे का बहुवचन होता है किन्होंने। तो आइए अब दोहरा लेते हैं पाठ में हमने जो कुछ भी पढ़ा। संज्ञा की जगह जो शब्द बोले जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम का एक वचन और बहुवचन रूप। यह, ये, इसे, इन्हें आदि दूसरों तथा पास वालों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तुम, तुम्हें, आप, आपको आदि सामने वाले के लिए प्रयोग किए जाते हैं। वह, वे, उसे, उन्हें आदि दूसरों तथा दूर वालों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। कौन, किसे, किन्हें आदि प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग किए जाते हैं तथा मैं, हम, हमें, मुझे आदि सर्वनाम अपने लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो इस पाठ में बस इतना ही। धन्यवाद।